तो देखो आज हम देखेंगे इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस, ठीक है, ELECTRICAL SCIENCE IP university के। सबसे पहले मैं तुम्हें यूनिट फोर बता रही हूँ क्योंकि तुम्हें भी शुरुआत किससे करनी है, यूनिट फोर से ही अपनी रिवीजन स्टार्ट करनी है। ओके, सबसे पहले है यूनिट फोर में है तुम्हारा ट्रांसफार्मर पे क्वेश्चन आएगा या फिर तुम्हारा किस पे आएगा, मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट पे क्वेश्चन आएगा। इसके जो क्वेश्चंस होते हैं ये फिक्स्ड होते हैं, ज़्यादा चेंज नहीं करते। मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट में एक क्वेश्चन आता है पी एम एम सी पे, या फिर क्वेश्चन आएगा पी एम एम आई पे, या फिर क्वेश्चन आएगा तुम्हारा डायनामोमीटर टाइप इंस्ट्रूमेंट पे। ठीक है, ये तीन टॉपिक है, तीनों में से एक पक्का आएगा और ये डायरेक्ट आता है, ज़्यादा ये घुमाते भी नहीं है, तो इनमें से ये तीनों पढ़ लेना। थ्योरी है, ज़्यादा तुम्हें टाइम भी नहीं लगेगा। सबसे पहले यही पढ़ना है, जैसे जैसे मैं बता रही हूँ वैसे वैसे शुरुआत करनी है। P M M C, P M M I, dynamometer, ज़्यादा नहीं करा जाए तो इनके डायग्राम देखना, बुक में डायग्राम रट लेना, थोड़ी बहुत थ्योरी मैंने तुम्हें समझाई थी वहाँ से तुम कहानी बना के लिख देना। ओके, उसके बाद इसमें क्या आ जाता है मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट में एक और क्वेश्चन आ जाता है, बस डिफरेंट टाइप्स ऑफ टॉर्क। याद हो तो मैंने बताया था तुम्हारे तीन टाइप्स के टॉर्क होते हैं, controlling torque, deflecting torque, damping torque. ये लास्ट के क्वेश्चन में आ जाता है या स्टार्टिंग में कोई भी एक टॉर्क पूछ लेते हैं। तो ये चार टॉपिक्स हैं, चारों टॉपिक्स रट लेना, बिल्कुल अच्छे से रट लेना। ठीक है, अब आ जाते हैं हम ट्रांसफार्मर पे। ट्रांसफार्मर में क्या करना है तुम्हें, सबसे पहले जो इसमें जो अगर इनको अगर इन्हें न्यूमेरिकल देना होगा तो न्यूमेरिकल ये किस पे देंगे, एफिशिएंसी पे बेस्ड। तो एफिशिएंसी का फिक्स्ड न्यूमेरिकल होता है, एक दो न्यूमेरिकल, वही फॉर्मूला होता है एफिशिएंसी का, X into V two I two cos phi two divided by X into V two I two cos phi two plus P I plus X square P C U multiplied by hundred, जिसमें कि तुम्हें एक्स क्या है, लोड है, वी आई ये ध्यान रखना है, ये के वी है, जो भी पावर देंगे ना वही तुम्हारी वी आई है। ओके, पावर फैक्टर देंगे, आयरन लॉसेस देंगे, कॉपर लॉसेस देंगे। कोई भी एक न्यूमेरिकल, कोई भी एक, कोई भी न्यूमेरिकल एक एफिशिएंसी पे बेस्ड कर लेना, उससे तुम्हें आइडिया हो जाएगा कि एफिशिएंसी का न्यूमेरिकल कैसा आता है, राइट। उसके बाद अगर ये ट्रांसफार्मर पे थ्योरी का क्वेश्चन देंगे तो थ्योरी में ये दे सकते हैं कंस्ट्रक्शन एंड प्रिंसिपल या फिर वर्किंग। ये जनरली पूछ लेते हैं, इजी होता है ये, तुम्हें इसमें थ्योरी लिखनी है। अगर इन्होंने प्रूफ के लिए कुछ भी दिया तो प्रूफ में ये दे देते हैं इक्विवेलेंट circuit. बस इसमें भी देखो गिनती के कितने टॉपिक हुए, एक टॉपिक बताया मैंने एफिशिएंसी पे बेस्ड न्यूमेरिकल, थ्योरी का एक टॉपिक बताया कंस्ट्रक्शन एंड प्रिंसिपल, प्रूफ के लिए बताया equivalent circuit, right, equivalent circuit.
पे बेस्ड ये डेरिवेशन होती है, डेरिवेशन तुमसे पूछ सकते हैं, इस पे न्यूमेरिकल चांसेस कम होते हैं, ठीक है। यूनिट फोर कंप्लीट। अब उसके बाद आ जाते हैं हम यूनिट थर्ड पे। यूनिट थर्ड में दो चीज़ें हैं, या तो डीसी मोटर है या फिर क्या है, एसी मोटर है, ठीक है। अब डीसी मोटर के फिक्स्ड क्वेश्चन हैं क्या, एक पूछ लेते हैं टाइप्स ऑफ डीसी मोटर, वो पढ़ लेना, या फिर पूछ लेते हैं कंस्ट्रक्शन या फिर working principle of DC motor. ज़्यादातर तुम्हें यूनिट थ्री में तुम्हें थ्योरी ही मिलेगी, ठीक है, और न्यूमेरिकल मिलेंगे भी तो वो फिक्स्ड न्यूमेरिकल मिलेंगे, वो मैं बता दूंगी कि कौन से न्यूमेरिकल मिलेंगे। वर्किंग पूछ लेंगे डीसी मोटर की। उसके बाद और क्या पूछ सकते हैं ये, स्पीड कंट्रोल, हाँ speed control of DC motor, okay. तीन चीज़ें हैं, types of DC motor, construction, working principle, speed control. इसके अलावा बाहर से और कुछ नहीं आएगा डीसी मोटर में। इसके बाद है, अब ये देखो तीन टॉपिक है, तीन टॉपिक में से तुम्हें दो टॉपिक तो मिल ही जाएंगे, तो तुम्हारा टाइम बचेगा यहाँ से, राइट। अब उसके बाद है एसी मोटर। एसी मोटर में हमारे पास ये पूछ लेते हैं टाइप्स ऑफ एसी मोटर। दो टाइप्स की मोटर होती हैं, एक होती है स्क्वेरल केज और एक होती है वाउंड रोटर। दोनों के बीच का डिफरेंस मैंने बताया था, दोनों के बीच का डिफरेंस याद कर लेना, तो तुम्हारे उससे मोटर भी क्या हो जाएगी, कवर हो जाएगी। लास्ट ईयर पूछते हैं सिंक्रोनस मोटर, सिंक्रोनस मशीन या फिर मोटर पर ये डायरेक्ट शॉर्ट नोट पूछते हैं, ठीक है। तो तुम्हारी यूनिट थर्ड पूरी कंप्लीट है। ये तीन टॉपिक है, तीन टॉपिक में से दो टॉपिक आएंगे, ये मैंने दो आ, दो टॉपिक बताए हैं, राइट। दो टॉपिक में से एक टॉपिक पक्का आएगा। अब उसके बाद आ जाते हैं हम यूनिट टू पे। यूनिट टू में क्या देते हैं ये, या form factor, peak factor, okay, इनकी डिफाइन पूछ लेते हैं, इनके तुम्हें फॉर्मूलेज याद होने चाहिए। अब न्यूमेरिकल में ये दे देंगे, या तो एक सीरीज पे न्यूमेरिकल दे देंगे या फिर ये पैरेलल पे न्यूमेरिकल दे देंगे। पैरेलल पे न्यूमेरिकल दे दिया तो तुम्हारे लिए आसान हो जाएगा, सीरीज पे थोड़ा सा ही घुमा देते हैं, बट एक ना एक न्यूमेरिकल ये पक्का देंगे, या तो सीरीज पे या पैरेलल पे। अगर इन्होंने प्रूफ के लिए पूछना होगा तो ये जनरली रेजोनेंस पे प्रूफ पूछ लेते हैं, ठीक है। कई बार ये क्या करते हैं, थ्योरी का क्वेश्चन दे देते हैं रेजोनेंस का, अगर यहाँ पे ये थ्योरी का नहीं देंगे तो ये फिर रेजोनेंस को न्यूमेरिकल में डाल देंगे। तो रेजोनेंस का हंड्रेड परसेंट टॉपिक ये देंगे ही देंगे। अब ये इनकी मर्जी है, कभी तो ये थ्योरी में दे देते हैं डिराइव एंड वो सीरीज रेजोनेंस की डेरिवेशन जो मैंने ग्राफ बताया था, करेक्टरिस्टिक्स वो वाला। अगर इन्होंने थ्योरी में रेजोनेंस नहीं कवर करा तो फिर ये न्यूमेरिकल में रेजोनेंस डाल देते हैं। रेजोनेंस की तुम्हें कंडीशन पता है क्या होती है, XL is equal to एक्सी, ठीक है। और क्या आता है यूनिट टू में तुम्हारा स्टार और डेल्टा के बीच में डेरिवेशन या फिर न्यूमेरिकल। इसमें से एक या एक ना एक ये पक्का देंगे, या तो स्टार दे देंगे या डेल्टा दे देंगे, मतलब दोनों में से एक ये हंड्रेड परसेंट देंगे ही देंगे। तीसरी चीज़ है कि न्यूमेरिकल हमेशा पूछते हैं एक्टिव पावर, रिएक्टिव पावर और एपरेंट पावर पे बेस्ड। तो ये हो सकता है या तो डिफाइन की फॉर्म में पूछ लें या फिर ये न्यूमेरिकल की फॉर्म में पूछ लें। न्यूमेरिकल इन द सेंस की सीरीज वाले रेजोनेंस में, सीरीज आरएलसी circuit में ये डाल देंगे पी क्यू एस के बारे में। ओके, यूनिट टू कंप्लीट। अब आ जाते हैं यूनिट वन पे। यूनिट वन पे तुम्हें पता है या तो मैश पे न्यूमेरिकल आएगा या फिर नोडल पे आएगा, दोनों में से एक न्यूमेरिकल आएगा। तुम्हारे पास चार theorem हैं, चारों theorem में से एक न्यूमेरिकल पक्का आएगा। कौन कौन सी है चार theorem? सुपरपोजिशन, थेवेनिन, नॉर्टन और मैक्सिमम पावर। जो ज़्यादा चांसेस होते हैं वो किसके होते हैं? थेवेनिन के होते हैं। थेवेनिन आ गई तो मैक्सिमम पावर ट्रांसफ़र theorem अपने आप आ जाएगी। उसके बाद ये इसमें डिफाइन में पूछ लेते हैं एक्टिव एलिमेंट, पैसिव एलिमेंट, या फिर ये पूछ लेते हैं यूनिलेटरल, बायलेटरल, या फिर ये पूछ लेते हैं linear element, non linear element, या फिर आ, अगर इन्होंने एक और न्यूमेरिकल देना होता है तो न्यूमेरिकल ये दे देते हैं स्टार और डेल्टा पे। ओके, स्टार और डेल्टा पे ये न्यूमेरिकल दे देते हैं। तो यहाँ से तुम्हारा पूरा कवर हो गया। जैसे जैसे मैंने बताया वैसे वैसे ही पढ़ना शुरू करना। सबसे पहले यूनिट फोर, क्योंकि तुम लोगों की यूनिट फोर कच्ची है, राइट। यूनिट फोर में थ्योरी पढ़ने लग जाना सबसे पहले, मेजरिंग वाला ये ख़त्म हो जाएगा, फिर ट्रांसफार्मर पे आना, फिर तुम यूनिट थ्री पे आना, क्योंकि यूनिट वन और यूनिट टू क्या है, न्यूमेरिकल बेस्ड। उसमें आसान सा न्यूमेरिकल आ गया या नॉर्मल न्यूमेरिकल आ गया तो, तो कर जाओगे, और न्यूमेरिकल पे अटक गए तो अटक जाओगे। बट यूनिट थ्री और यूनिट फोर तुम्हारी ऐसी है कम्प्लीटली थ्योरी बेस्ड कि तुम कुछ भी पढ़ के जाओ उसमें से आएगा ही आएगा। ओके।